कि अबाइब को नहीं मालूम था कि तु इतना जल्डी बडे गडे जो एक पर जाई जाए कि तुम ने क्या ओगा इतनी फिना दान नहीं हुमें कि तुम एसाम जी नह पाऊ में जाएगा तुम इतनी रात को कहा जाएगा कि बेवी जाओ तुम से मतलब क्या मतलब? मतलब है न? क्योंकि तुम हमारा दिल से दोस्त है अभी तो मैं कहीं नहीं जा रही हूँ, अगर आप इजादा दें तो ठीक है पर नहीं यहां से भी कहीं चली जाती हूँ अले, मगर हम तरी भी यह कह रहा है, आप इस वक खेले आगी है सब ठीक होता तो आपके घर का पूछती हूई क्यों आती मैं? अले, हुआ क्या है? मैंने कहा था ना आपसे, कि नौशिन को हमारा मिलना जुलना पसंद नहीं है उसने मेरे भाई को कॉल करके सब बता गिया कि मैं यहां रहती हूँ अले, पर हुआ क्या है? उसका भाई सुमा आया था, अम आपको पूल किया, तुम चाये समंदर में था, हुमारा नंबर नहीं लग रहा था तो क्या बोला उसके भाई ने? उसका भाई पहले से सब कुछ जानता था, वो दो दिन पहरे देखा पैसल के साथ उसको, उसके बादों से प्यार से समझाता रहा तुम लगका क्या लगता है यह? अड़ी हमारा कुछ नहीं लगता है, नौशीन का दोस्त है, उसके साथ पढ़ता है, डाक्टर बन रहा उसके साथ जिसका दोस्त है, जिसके साथ पढ़ता है, उसके साथ उसका लड़ाई हो गया है, तुम बोल रहा है गलत वहमी हो गया है यह सब कुछ तुम्हारे साथ अगर होएंगा तो तुमको पता है कि तुम्हारा नतीज़ा क्या होएंगा आपको लगता है कि वो आकर आपका ख्याल रखेगी उसके तो ब्रेन इंजर्य हुई ना बिचारी की किसी काम के नहीं रही है वो अब है यह किस का बाइब कर रहा है तो जिसको चोट लगा ए उसके दिमाग में चोट लगी थी अब योज के दिमाग कोछ इससे ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे है औरे अमने तो उसको बड़ा समझाने की कोशिश किया, उसने तो उल्टा, अम पर इसम लगाते कि आम आपको पोन करके बुलाया है यहां पर, अरे बाई जब भी तुम उसको मिलो यह जरूर बताना कि आमने तुमको कॉल नहीं किया है, लेकिन उसके लिए उसका मिलना जरूर जॉब करेगा, पैसे कमाएगा, यहां पर रहके बॉक्सिंग ही तो करता है सिफ, कोई इंकम भी नहीं उसकी नहीं, यहां कोई पैसे पैसे नहीं मिलता है, उसकी जेब काली है करता है एलो अड़े किदर है तुम तुम हमारा पून क्यों नहीं उठा रहे ऑप है अप बात क्या करें तुम से अड़ी तुम पहले करता था अबास सोनी शांज्ड़ेवला क्या widget करें क्यों नीकाला तुमने घर से उसको तुम हमारा बात पर यकीन तो करता कॉम पर शिक कर रहे हैं तुम आम ने तुम पर शिक किया यह तुमने आम को यकीन दिलाया शापिंग पे तुम उसके साथ जाता था लॉंच डिनर कापी सब तुम उसके साथ इंजॉय किया वो से रोज दर्वादे से चोड़ता पिक करता तुम्हारा अंदर कभी इतना हिम्मत हुआ कि अंदर आ के हमारा आल चल पूछने कि हम कैसा है पिर बोलता है कि हम तुम पे शक करते हैं अली तुम्हारा बात समझने का गुद मॉर्निंग फैसल गुद मॉर्निंग अब सुभाई सुभा किसे बात हो ली थी सुभाई अब अब करत आप नहीं मूँ अलो, अलो इले नोशीन, अलो हडे, आपने क्यों तकल्ट किया, अम्मा बना लेता ना चाहे अब क्या सारी जिन्दा कि अम्मा ही बनाती रहें के आपके लिए चाहे ऐसा बात नहीं है, आप महान है ना, अम इसली बोला आप हाँ तो, कुछ लोगों से मिलके बहुत अप्नायत लगती है, जैसे कि आप, आपके घरवाले और खास वर पे, अम्मी, आज तो उन्होंने मुझसे अपनी इतनी बाते शेयर की, ऐसा लगता है कि हम एक दूसरे को बहुत अरसे से जानते हो अड़ी वैसे इतना वाते तो हमने भी कभी हमसे शेयर नहीं किये मेरी दर हाँ उनके पास बैठे नहीं होंगे ना कभी हाँ, जे भी हो सकता है आप तो बहुत इत्या चाय बनाते है अच्छा, थैंक यू तो फिर क्या खयाल है आपका किस दबार है मैं? वो, एक कप और चाय बना दो आपके लिए ने ने, ये कापी है हमारे लिए हम मैं अब्यादिया अलिए दोशी अब्गो लगता है तुमको कोई लिए गड़त पेमी है यहां तकाय तो उसको लगता है कि हम उससे वाट पैसल से जलता है इसे अमने उसको यह फोन करके बोला है उसको लगता है अब उसको पैसल से दूर करना चाहता है जबके दूर और करीब तो इंसान दिल से होता है अब ऐसा क्यों करेगा हमारा कयाल है कि हमको उसके भाई को सब कुछ बता देना चाहिए उसका बेहन भी यह से चला गिया है अब उसको कई शक ना हो के अम भी उसके साथ है आप नहीं बताएगा अब मगर ऐसा करेगा तो शान से को लगेगा क्या मुझ से और पैसल से जलता है आप नहीं करेगा और अकिकत क्या है अकिकत हमको अंदजा है तुम फैसल को पसंद करता है बोलो यह सही है ना जब वो फैसल को लेके जाएंगा तो तुम लोग को क्या लगता है कि वो सुभा बेज देंगा तेरे पास तुम फैसल का शकल देखने को तरस जाएंगा जैसा तुम सोच रहे ना सब उसका उलट होएंगा जैसा तुम लग को लग रहे ना कि उसने तुम लग का लिए चाय बनाया है यह सब अभी का बात है हमको सब पता है हाड़े पूरा लियारी तुमारे नाम से हमको जानता है माफ करते हो प्लीस हमको लगता है यह लड़की ना तुमारा जिन्दगी बना देगा हाड़े अमा वो लड़की कैसे जिन्दगी बना देगा वो अपना मेल चोड़ के हमारे तीम मल्ला का गर में रह रहा है तुम कहरे वो अमारा जिंदगी मना देंगा क्यों नहीं हो सकता है सब हो सकता है हमको लगता है वो तुम से ना राजी है कर लड़ुकर वो अपना बेटे का समझाव तोड़ा के लड़की का चखर में नहीं बढ़े जो जिस चखर में पढ़ता है और पर दिंदगी के कुछ नहीं कर सकता है ऐसा बलत का नहीं है वो बड़ा कानदानी हैं हमसे तो बहुत प्यार करने लगा है हम सुबह नमास पढ़ रहा था हमारी लिए चाय बना के लाया क्या इसे फरक पड़ता है चाय बना के लिए क्या है असल बात यह है कि वो लड़की है उसे हम लोग का कोई रिष्टा नहीं है और किसी जवान लड़की का हम लोग का घर कंग तो बहुत अच्छा लगा लड़की ऐसा लड़की हमने नहीं लेका है । नोशीन पोशीन से तो बहुत अच्या जिसको पहादा पसं़ करता है। अचा मतला भी के तु म स्यादी का सौछ रहा है हम को बहुत अच्छा लगा है और तो काम का बात बताए वों पहसल को जाएगा, टिक्ट भी देगा, वीज़ भी देगा, और तोर उसकानोखरी भी लगाएगा. पिर क्या होएगा? फैसल का जिंदगी बन जाएगा, और क्या होएगा? कुछ भी हो ओ लड़किया हमारे दिल को भाग गया है अब फैसल से पूचेगा अज उसर इन नम्हुंटे हैं क्या लगते हैं कि वह सुमा बेज देंगा तेरे पस्तुम बेज देनाहिए ते apolog उसको ये बोलो कि इस लड़की को यहां से बेजे, का मतला भै, हम उस लड़की को घृष से निकाल दे रहे, किसमत में ऐसा मोगा बार बार नहीं आता है, घड़िक किसमत इंसान खुद बनाता है, इसलिए कि कुछ फैषले इंसान को खुद करना पड़ता है, तेर भी तेरा तो पूछने है फैसल से, फिर सुबा हमको नहीं बूलना, कि फैसल हम से दूर हो गया है, यह फैसल अपना हाथों से कर रहा है ठीक है, हम पैसल से बात करूंगा किसे फैसल से बात करेंगा? अजीब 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 वह तुमको बोला था प्लैट पे चक्कर लगाने का, अब रसाइट है ना उदर? अब पोशेर मिलता है दादा, हमको माफ करते हो हम तुम्हारे बगार अंदा है अजीब पूरा लियार ही तुम्हारे नाम से हमको जानता है हमको माफ करते हो प्लीज ठीक है, उठ जा दादा ऐसे नहीं, देल से माफ करो अजीब बोला ना, उठ जा बैठ दादा हम शिर्मिंदा है, हमको दिल से माफ किया ना, तुमने अड़े अब कसम उठावे क्या? दादा, बोला ना, ठीक है हम यह ऐसा नहीं करना चाहिए था पतनी क्या हो अउस दिन हमको हम बहुत शिर्मिंदा है, हमें माफ कर तो अड़े आइंदा अगर उस राज्टे से भी गुजरा ना तो उस दिन बचे गहनी तो अड़े वह दो शिर्मिंदा है, हमको ऐसा नहीं करना चाहिए था बतानी कि उस दिन ऐसा क्या हो गया था? भाई ऐसे बार बार बोलके हमको शिर्मिंदा मत करो अच्छा बढ़ी एक बहुत अच्छा काम आया हुए तो इसलिए तो हमसे माभी मांगने आया था? दादा हम तुम्हारे बगार कुछ नहीं है इसलिए हमने तुम्हारा पहूं भी पकड़ा है बाफी भी मांगा है और दो दादा बहुत बढ़ा काम है दादा हम तो बोलता है कि गाड़ी ले लो लियारी वालो पे ना तुम्हारा बर्म पड़ेगा और डोक्टर नी ना बस में जाती है गाड़ी देखेगा ना उसके मूं में भी पानी आ जाएगा काम बोल हुआ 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 है कर दो फूसर क्यों दो नो ना यह दो कर दो कि अम्मा बोलो कैसे लगता है तुमको यह लड़की चांजी आँ उची का बात कर रहा है हम अड़ी अम्मा तुम बहुत भूला है वो यहां रह रहा है इसको यह मतलब नहीं कि वो हमको ज्यादा नहीं सिखाओ जो पूचा वो बताओ हमको लगता है यह लड़की ना तुमारा जिन्दगी बना देगा हड़ी अम्मा वो लड़की कैसे जिन्दगी बना देगा वो अपना मेल चोड़के हमार तीम मला का गर में रहरा तुम क्यारे वो अमारा जिन्दगी बना देगा क्योंनी हो सकता है ? सब हो सकता है घालख तो लगता है , वो तुमसे राजी ही , तुमको पसंद करता है अमा مहा तुमको पता है !! कि हम नौशीन्को पसंद करता है और अगर हम शादी का सोचूंगा अभी ना तो सिर्फ नौशीन से , इसके अलावा किसी से नहीं अमारा बात सुनो, देखो वो लड़की बहुत अच्छा है, अमारा भी क्यार रखेगा अले अमा तुमको कैसे पता वो लड़की अच्छा है? अभी एक दिन हो इसको साथ देखे तुम बहुले अच्छा तुम पात बोला है इसन इतना सादा और असान नहीं है, कि एक दिन में समह जा जाएंगा देख ले, इस से अच्छा लड़की तुमको जिन्दगी मैं नहीं मिलेगा देख अमा, अच्छा लड़की वही होता है, जो दिल से अच्छा लगे और हमको दिल से सिर्फ नौशीन ही अच्छा लगता है, उसके इलावा कोई नहीं लेकिन वो तुमको अच्छा जिन्दगी नहीं दे सकता है तुम इदर मुक्का बाजी करेगा, वो डॉक्टरी करके सो पचास लेगा, बस यह जिन्दगी है अड़े अमा, यही जिन्दगी है, लियारी के लोगों के लिए अच्छा अच्छा काम करना, इनकी बलाई के लिए काम करना यही तो असल जिन्दगी है अमा, इसी लियारी के लोगों के लिए तो हमने कौप देखा है हुआ ना तुमको बाहर ले जाने का बात कर रहा था अमा हम मुल्क से क्या हम लेहरी से बार नहीं जाओंगा और कबरदा तुम उसे बात मात नहीं करना बात मात नहीं करना, अजीब बात करता है, हमको आडर देता, बात मात नहीं करना, तुम्हारा बस यही काम है, मुट के बाद ही, यू, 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 जाओ अपने दोस्तों में जाके, बैठो, हमारा दिमाग खाता है, कुछ भी नहीं बनेगा तुम, इदर जाएगा, बात ही नहीं है, अभी हमने क्या किये, अगर तुम को यह पता ही नहीं के तुमने क्या किये तो पर बात ही का तुम, बात करेंगा तो बात खतम होईगा ना, पूरा रात हम सो नहीं सका है, शांजा की मैजबानी कर रहा होगा ना सारी रात, इसलिए तो सो नहीं सका, तो यह शान्जा का गुस्टा है, हमने उसको बोला, ये लड़की कैसा है, कौन सा लड़की, तुम्हारा बात किया हमने, हमको बोलता हमने तु बहुत बोला है, पिर, बात तर असल ये उन नोशीन है न, उसको पसंद करता है, लेकिन हमने तु शान्जा की आखो में तुम्हारे कर जो इसको तुम्हारे साथ होने पर होता था मौशीन हम पर अद्बार करो हमारे दिल में उसके लिए कभी जबात नहीं हो सकता है हमें तो इस बात पर यकीन नहीं आ रहा है तुमने इस बात पर कैसे यकीन कर लिया कौन है आ रहे पूर क्यों काट दिया था बात भी क्या करता हम तुमसे पहले क्या बात करता था पहले तुम ऐसा नहीं करता था अभी हमने क्या किये है अगर तुमको यह पता ही नहीं के तुमने क्या किये था बात ही क्या दीका तुम बात करेंगा तो बात खथम होईगा ना पूरा रात हम सू नहीं सका है शांजा की मैजबानी कर रहा होगा ना सारी रात इसलिए तो सो नहीं सका तो ये शांजा का गुष्टा है मैं तो पर आम को क्या कुश होना चाहिए तुम सारा सारा दिन उसका ड्रेस पेंड कर गुमता रहा वो आमको कुछी कुछी बताते था कि वो कापी पे गया, लांच पे गया, दिनर पे गया और उसके बाद जब वो यहां से गया तो आया भी सीदो तुमारे पास उसके पास क्या कोई तिकारा नहींता रहने का अड़ी ये तो उसका रहाईशी मजबूरी थी आँ मजबूरी तो है लेकिन वो सिर्फ तुम से जुड़ा है अब बैटने का नहीं बोलेंगा इतनी देर गेट पर गड़ा रखेंगा क्या हम सब देख और महसूस कर चुका है कि तुमारा मजबूरी कोहन है तुमारा जरूरत कोहन हरे नौशीन हमारा बात पर यकीन करो हमारे दिल में शांजे के लिए ऐसा कुछ नहीं है हम यह सब कुछ सिर्फ तुमारा और शाहिद के लिए कर रहा था और कुछ नहीं हाँ लेकिन ओ तुचाहिद और आम को छोड़ के सीधा तुमारे पास आए और तुमने उन्हे तुम को बतारा तक गवारा नहीं किया अड़े मैं बताने के लिए कॉल करा था लेकिन अमने तु चांजा की आखों में तुमारे लिए प्यार और गरूर देखा है जो इसको तुमारे साथ होने पर होता था तुम्हें अमपर अदबार करो हमारे दिल में उसके लिए कभी ज़बात नहीं हो सकता है हमें तो इस बात पर यकीन नहीं आ रहा है तुमने इस बात पर कैसे यकीन कर लिया तुम्हें अमपर यानि अपनी मुबबत पर एख़बार होना चाहिए तुमारी बात पर यकीन करो हमारा आखों में तुमने कभी कुछ पढ़ने का कोशिश किया है हलाके तुम्हें शांच दिसे ज्यादा हमारा आके पढ़ने का जरूबत है अब वो हमारा गर आ गिया है हम क्या कर सकते है उसको निकाल तोड़ी सकता है हमारी जगह पे अगर तुम होता तो तुम भी यही करता जो हम कर रहा है हम यह गलत पहमी भी दूर कर दूँगा ऐसे तुम सच पुछो तो गलती हमारा ही है हमें उसको पहले दिन यह साफ साफ बता देना चाहिए था कि हम तुम से प्यार करता है मौबट करता है लेकिन आमको दूक्तों इस बात का है कि उसको एसा लगता है कि आपने उसको तुम से दूर कर डिकले सब कुछ गये शायद चाहिए तुम्हारा दिल में उसके लिए कोई जगा होगा इसलिए तो तुम मुझे आ हमारे बारे नहीं बता सका ऐसा बात नहीं है हमको अच्छा नहीं लगा अपना परसनल लाइब इससे डिसकाश करना तुम्हारा आखो में देखो हमारी आखों का मौबद कहा तुमसे नजरें चुरा रहा है तो तो सब क्या था उसका तुम्हारा लिए इतना बेचायर होना आप से लड़ना तुम्हारा इंतिजार करना तुम्हारा लिए कर चोड़ना हडे तुम उसका गलत ज़स्पात का सजा हमको देंगा हम तुमको बार बार समझा रहा है किस गलत पेमि से बार निकलो और जहां तक बार शान्जेक है उसको हम कली घर से निका लूंगा तच में ऐसा कुछ नहीं है हरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, हमारा पार तुम्हारा सेवा कुछ भी नहीं है उमको बता है, अम दे ये दिन बड़ी अजियत में गुजार है नहीं लिए तुमने अमको भी अजियत में रखा ना सॉर्य नहीं, गल्ती हमारा भी है, तुम सॉर्य क्यों बोल रहा है तुम बस ऐसे ही मुश्कराता रहो, अच्छा लगता है तुम, मुश्कराता हुआ मुश्कराता रहा है आप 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 मुलाकात करनी आप से आप आजाएं तो बहर भानी हो जी मैं इंतजार कर आजाएं आप ने कि आप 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 अँछी अभी तक फैसल नहीं आया वो अपना टायम से घर पे आता है कब आता है कब जाता है कोई टायम टेबल नहीं है यह तो कोई बात नहीं अभी तो अभी तो जोब भी नहीं करता है हम उसको बोस समझाता है उसको सरी मुटका बाजी कचो के दोस्तों यारों में गूमने पिरने का सारा टाइम इसी में लगाता है यह तो वक्का जिया है हाला कि वो कोई जॉब भी नहीं करता है उसकी लाफ का तो कोई एम ही नहीं है हमारा सुनता किदर है हम जो भी बात करता है ना तो बोलता है तो बहुत बोला है जैसे वो बहुत समझदार है हमने उसको बोला यह लड़की कैसा है कौन सा लड़की तुम्हारा बात किया हमने हमको बोलता हमने तो बहुत बोला है पर बात तर असल ये उन नोशीन है ना उसको पसंद करता है नोशीन को पसंद करता है वो यह आपको किस ने बताया अकदादा ने हमको बताया को नोशीन को पसंद करता है तो क्या नोशीन भी पसंद करती उसे अल्ला जाने कौन किसको पसंद करता है हमको तो यही मालूम आँटी, मैं आपके लिए अच्छी सी चाह बना के लाँ तुम बनाएगा चाह, जिए ठीक है बहुत अच्छा लड़की है, हमारा कितना क्याल करता है मनोशिन पोशिन नहीं करता, बतानी क्या है अच्छा करें, हमारा बच्छा राजी हो जाएते, चाह दी करने को बड़ा मज़ाएगा, हमारा क्याल तो रखेगा मेरी गाड़ी तो देखी है ना आप यह उसकी चाह भी है जब आप कहेंगे गाड़ी आपकी हो जाए लेकिन अगर थे थोड़ी सी गड़बर हो गई तो अड़े क्या गड़बर होगा कौल काम बगड़ भी सकता है अड़े, आपका नाम नहीं आएगा साब, आप बेपिकर हो जाओ चीक है, तुम शांजे को लियाओ, मैं तुम्हें गाड़ी देंगा लेकिन इहतियात और संभाल के अड़े साब, अड़े लियारी अपना इलाका है आप बेपिकर हो जाओ, अड़े कोई गरबर नहीं होएगा अड़े देखो साब, अगर आपका बेन लियारी में है ना, तो हम उसको ढूंडने का लेगा अड़े ढूंडना क्या है, अब आपको रात तक बता लेगा नादर भाई, अगर मैं आप से कहा हूँ कि इसी तरह भी शांजे को मेरे पास लेएं तो अड़े, ये कौन सा मुश्किल काम है, हो जाएगा ये जाएगा, तो कर देना फ्लीज आप क्या देएगा क्या शाहिए आप गाड़ी मेरे गाड़ी तो देखी है नाप ये उसकी चाबी है जब आप कहेंगे ये गाड़ी आपकी हो जाएगा लेकिन अगर थे थोड़ी सी गड़बर हो गई तो अड़े, क्या गड़बर होगा कुल काम बगड़ भी सकता है अड़े, आपका नाम नहीं आएगा साब आप बेपिकर हो जाओ ठीक है तुम शांजे को ले आओ मैं तुम्हे गाड़ी देगा लेकिन इहतियात और संभाल के अरे साब अरे लियारी अपना इलाका है आप बेपिकर हो जाओ अरे कोई गरबर नहीं होगा लेकिन अगर शांजे लियारी में नहीं तो तो फिर तुमको शाहिद की बहन को उठाने होगा शाहिद का बहन? शाहिद का बहन को उठाना है? हाँ शाहिद की बहन को अड़े हम इतना बिजारत नहीं है कि जो लालच में आके लियारी की लड़की को उठाएंगा क्या? देखो साब हम तुम्हारा बेंट उठा के तुमको दे सकता है मदब लियारी का लड़की नहीं देगा तुमको और अगर तुमको तुम्हारा बेंट डूड़ना है ना तो हम सब कुछ करेंगा डूड के देगा तुमको अच्छा अच्छा ठीक है तुम किसी तरह भी मेरी बेंट को मेरे हवाले कर दो बाकि सब मैं खुद देख लूँगा खुद देख लूँगा? क्या कुछ करेगा? मतलब तु शाहिद की बेंट को अगवाँ करेंगा दरहसल मैं समझी शाहिद आप नराज है अड़े हमने आपको उसी वक्त बोल दिया था कि हम नराज नहीं है लेकिन उस वक्त मुझे यही लगा था अड़े नराजगी तो रिष्टेदारी में होता है हम तो एक चोटा सा रिक्वेस्ट लेकिया आया था जो आपका मामा ने सुधे बाजी में टाल दिया क्या मनें उनका बात नहीं माना ना तो हमारा बात क्यों मानेंगा? वैसल आप बहुत तेज है बहुत ज़्यादा तेज है आमने बड़ा खुल के बात किया उससे उसने आमको बताया कि उससे कल्ती हो गया चांजा को देखा आपने सारा इलजाम हमारे सर पे डालके एक बिनट में चला गया यहां से ओ जारता है कभी कभी है शा तुम अपना दिल साफ रखो हमको भी लग रहता कि फैसल इसा नहीं है कि जैसे वो अर मामले को बिजनिस की तरह देखता है अगर पाइदा है तो टीक है मिलो वहना नजर अंदास कर दो अच्छा तुम्हे गुद निवस सुननी है या नहीं सुननी है अहां हमको सुनना है जल्ली सुना हो हां पर हमको ये बात अजम नहीं हो रहा है कि उसका शाहिद की बहन से क्या लेना देना अड़े जबके उसके कहर भी गया था हो अड़े कहीं उसका शाहिद की बहन पे दिल तो नहीं आगा है अड़े उस्ताद इतना बड़ा सेथ उसका लिहारी की लड़की पर क्युँ आएगा दिल तुम का ना लाया अब जी मैंने बनाया है ज़ा तुम सोच रहे हैं न और नहीं हो सकता है मैं क्या सोच रही ह। तुमका पता है तुम क्या सोच रहे हैं हमारे बाल सफेद हो गया है हम सब समझता है तुम फेसल को पसंद करता है ना अडे वो अमारे गर पता नहीं कौन सा उमीद लगा क्या किया है कभी हमा के साथ काम में आज बटा रहे हैं कभी हमाई लिए नाश्टा ला रहा है वो दाता बहुत नराज है अडे तो तुम कल्टी करो उसको अडे गरा है मेमान को ऐसा निकालता थोड़े ही है अडे तो तुम एक दो दिन बात्चीत बन कर दो उससे पिर देखो कैसा जाता है वो अडे नहीं दिलाबर हम यह सोच रहा था कि हम उसको सब कुछ साफ साफ कुल के बता दूँगा हम उसको लड़की वापस करने का बाता किया हूँ आ तो तुम्हारा पास है तो कर दो उसको वापस अरे हमारा पास कहां से आए तुम्हारा गार इसलिए तुम्हारा पास है नो अडे वो चला गया चला गया कहा चला गया हमको जरूरत नहीं है तुमको बताने का यार में सब कुछ वारेंगे इस्क में बाजी मारेंगे चाहत की हर बात हसी दोस्त नहीं तो कुछ भी नहीं मल दिल तक दो जाना है रस्ता बड़ा पुराना है ल्यारी से किमारी दुनिया से गबराना क्या महनत से सरवाना क्या अब मुण करना देखेगे हर खत्रे को आप लिया रस्ता हमने नाप लिया मंतिल हमने है ताड़ी ल्यारी से किमारी ध्यारी से किमारी